Nisekoi के एपिसोड 19 की शुरुआत में जो शो होता है वो बोल रहा होता है कि हमारी फेयर वोटिंग के साथ हमने डिसाइड कर लिया है जो इचिरो राकू है वही रोमियो का रोल करने वाला है और जो ओनोदेरा है वो जूलियट का रोल करने वाली है। तभी जो मारिका है वो ओनोदेरा से जिद करने लग जाती है कि मुझे जूलियट का रोल करने दो, और वो एक छोटे बच्चे की तरह चिल्ला रही होती है। ये देखने के बाद जो इचिरो होता है वो सोचता है कि मैंने सोच ही लिया था कि ऐसा कुछ होने वाला है। और तभी हमें ओनोदेरा को दिखाया जाता है जो कि बोलती है कि मुझे माफ़ कर देना पर लेकिन मुझे मेन कैरेक्टर का रोल करना है। और तभी जो मारिका होती है वो एकदम से शांत हो जाती है सुनने के बाद, फिर एक स्माइल देते हुए बोलती है कि अगर ऐसी बात है तो फिर हम कुछ भी नहीं कर सकते। और ये सुनने के बाद जो इचिरो होता है वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है कि जो मारिका है वो इतनी जल्दी मान गई। पर तभी इचिरो की नज़र चितोगे की तरफ जाती है जो कि अभी तक कुछ भी ध्यान नहीं दे रही थी और उसकी तरफ तो देखा भी नहीं था। तो ये देखने के बाद जो इचिरो होता है वो एकदम होपलेस फील करता है। फिर जो शो होता है वो बोलता है कि हम लोग स्कूल के बाद रिहर्सल शुरू कर देंगे, तो फिर सब लोग क्लासरूम में रिपोर्ट करना। उसके बाद हमें स्कूल के बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जो इचिरो होता है वो देखता है जो चितोगे है वो चली गई है। तो फिर वो सीधा भागते हुए स्कूल के बाहर जाता है और चितोगे को रोकता है और फिर पूछता है कि तुम इतनी जल्दी क्यों जा रही हो, हम दोनों को तो एक साथ जाना चाहिए था ना। तो फिर जो चितोगे है वो बोलती है कि एक दिन मैं अकेली चली जाऊंगी तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ जाएगा, और वैसे भी मैं प्ले में बिल्कुल भी नहीं हूँ तो मेरे रह-, रहने ना रहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और अगर तुम्हारी बात हो चुकी है तो फिर मैं जा रही हूँ घर। और फिर वो जाने लग जाती है, पर तभी जो इचिरो है वो चिल्लाने लग जाता है कि अगर तुम मेरे को अपनी प्रॉब्लम नहीं बताओगी तो मुझे कैसे पता चलेगा कि तुम्हें क्या हो रहा है। अगर मैंने तुम्हारे साथ कुछ किया है या फिर तुमसे कुछ कहा है तो फिर मेरे से कम से कम बताओ तो सही, जिससे कि हम लोग बात करके उस मामले को सुलझा सकते हैं। पर जो चितोगे है वो बोलती है कि मैं तुम पे बिल्कुल भी गुस्सा नहीं हूँ या फिर ऐसा कुछ, और मैंने तुमसे कई बार बोला है कि मेरे से ज़्यादा फ्रेंडली वे में बात मत करो, हम दोनों एक रियल कपल भी नहीं है, तो फिर पर्सनली में मुझे तुमसे कोई भी अच्छे तरीके से बात करने की ज़रूरत नहीं है। और फिर जो चितोगे है वो वहाँ से चली जाती है और यहाँ पे जो इचिरो होता है वो काफ़ी गुस्से में भी होता है। फिर जो इचिरो होता है वो भी स्कूल में चले जाता है और यहाँ पे हमें ओनोदेरा को दिखाया जाता है जो कि इचिरो को देख के बोलती है कि इचिरो तुम कहाँ पे थे, रिहर्सल बहुत जल्दी शुरू होने वाली है। तो इचिरो बोलता है कि मैं बस थोड़ा सा टहलने गया था। और जो इचिरो होता है वो ओनोदेरा से सही से बात भी नहीं करता और वहाँ से चले जाता है। और तभी जो ओनोदेरा है वो चितोगे को देख लेती है और फिर चि-, ओनोदेरा सोचती है कि क्या इचिरो और चितोगे अभी भी फाइट कर रहे हैं। और तभी जो ओनोदेरा है उसको चितोगे की फ़ोटो के बारे में याद आ, आ जाता है जो कि इचिरो के पास थी, और फिर वो सोचती है कि मुझे उसके बारे में नहीं सोचना चाहिए, पर लेकिन मुझे ये सवाल आ रहा है कि जो इचिरो है वो चितोगे के बारे में किस तरह की, की फीलिंग्स रखता है। और फिर हमें ओनोदेरा को दिखाया जाता है जो कि टी-, टीचर के पास होती है और उनको कोई डॉक्यूमेंट्स देती है, और जो टीचर है वो बोलती है कि मैं का शुरुआत में काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज़ हो गई थी जब मुझे पता चला कि तुम जूलियट का रोल प्ले करने वाली हो।
जिसको सुन के जो ओनोदेरा है वो एक अजीब सी स्माइल देती है। तभी जो टीचर होती है वो अपने ड्रॉर को खोलती है जहाँ पे जो इचिरो ने फ़ोटो दी थी टीचर को वही फ़ोटो रहती है। और उस फोटो को देखने के बाद जो ओनोदेरा होती है वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाती है और फिर उस फोटो के बारे में अपने टीचर से पूछती है। तो उसकी टीचर बताती है कि इस फ़ोटो में तुम अपने अंडरवेयर में थी और जो इचिरो है मुझे जहाँ तक पता है उसी ने देखा था। तो फिर वो कितना ज़्यादा जेंटलमैन है ना, उसने तुम्हारी फ़ोटो डायरेक्ट ला के दे दी मेरे को, मुझे नहीं पता था कि वो इतना अच्छा है। और ये सुनने के बाद जो ओनोदेरा होती है वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाती है और वो सोचती है कि अच्छा तो उस दिन ये हुआ था, इसीलिए इचिरो ने वो फ़ोटो अपने पास रखी थी क्योंकि वो फ़ोटो को टीचर के पास देने जा रहा था। पर तभी जो टीचर होती है वो बोलती है कि ये इचिरो ने बोला था कि ये एक सीक्रेट रखना हम दोनों के बीच में, पर लेकिन मैंने गलती से बोल दिया, तो क्या तुम ये हम तीनों के बीच में एक सीक्रेट रख सकती हो? इचिरो की मत इचिरो को भी मत बताना कि मैंने तुम्हें उसके बारे में बता दिया है। फिर तभी वहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हमें इचिरो को दिखाया जाता है जो कि चितोगे ने जो बातें कही थी उन्हीं के बारे में याद कर रहा होता है। और तभी वो बोलता है कि उसके बारे में भूल जाओ क्योंकि मेरे पास अभी ओनोदेरा है, मैं उसको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं कर सकता, मैं अपनी पूरी जी जान लगा दूंगा। और फिर वो अपनी लाइंस को बोलने लग जाता है और उन लाइंस को सुनने के बाद जो ओनोदेरा होती है वो काफ़ी ज़्यादा शर्माने लग जाती है। और तभी जो इचिरो होता है वो उसको उसकी लाइंस को याद दिलाता है। तो ये सुनने के बाद जो इची ओनोदेरा होती है वो बोलती है हाँ हाँ मेरे को याद है, मैं अभी थोड़ी सी भूल गई थी। और फिर वो सोचती है कि मैं जब से मुझे उस फ़ोटो के बारे में पता चला है तब से मैं काफ़ी ज़्यादा सेल्फ कॉन्शियस हो गई हूँ। तभी हमें चितोगे को दिखाया जाता है स्कूल, जो कि स्कूल के बाहर एक बुक लेके खड़ी होती है और वो सोचती है कि बेवकूफ़ है का कितना बड़ा बेवकूफ़ है। तभी हमें इचिरो को दिखाया जाता है जो कि अपनी लाइंस को बोल रहा होता है, पर तभी जो मारिका है वो आके उसको उसका जवाब देने लग जाती है कि चलो हम लोग शादी कर लेते हैं फिर। तो इचिरो बोलने लग जाता है कि तुम हमें डिस्टर्ब कर रही हो मारिका। तो मारिका बोलती है कि पर लेकिन रियल में तो मैं ही जूलियट हूँ ना। तो फिर इचिरो बोलने लग जाता है कि पर जो रियल में जूलियट थी वो रोमियो के साथ शादी नहीं कर पाई थी, क्या तुम भी यही चाहते हो? ये सुन के जो मारिका होती है वो बोलने लग जाती है कि मास्टर राकू ये तो हम एकदम हमारी सिचुएशन की तरह है बस, पर लेकिन आप चिंता मत कीजिए क्योंकि हमारे जो पेरेंट्स हैं उन्होंने हमें अप्रूवल दे दिया है। और ये सब सुनने के बाद जो इचिरो होता है वो मारिका पे चिल्लाने लग जाता है। पर तभी जो सुगुमी होती है वो इचिरो को बोलने लग जाती है कि अपना नाम वापस ले लो क्योंकि तुम माई लेडी के बॉयफ्रेंड हो, और वो बहुत ज़्यादा गुस्से में होती है। पर तभी जो मारिका होती है वो काफ़ी एटीट्यूड में बोलने लग जाती है कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वो प्ले में पार्टी नहीं ले रही। और ये सब सुनने के बाद जो सुगुमी होती है वो बहुत ज़्यादा गुस्से में होती है। और तभी हमें इचिरो को दिखाया जाता है जो कि थोड़ा सा अपसेट लग रहा होता है चितोगे का नाम सुनने के बाद। और तभी वो खिड़की के बाहर देखता है जहाँ पे जो क्लॉट है वो बहुत ज़्यादा गुस्से में हो रहा होता है। और ये क्लॉट को उस तरह देखने के बाद चीज़ों की फट जाती है। फिर कुछ देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जो शू है वो बता रहा होता है कि हमारी जो कॉस्प्ले की ड्रेसेस हैं वो सब आ चुकी हैं, तो सभी लोग ट्राई कर लो। और तभी हमें चीज़ों को दिखाया जाता है जो कि काफ़ी कमाल का लग रहा होता है ड्रेस में। और हमें फिर ओनोदेरा को भी दिखाया जाता है जो कि काफ़ी कमाल की लग रही थी। और मेरे को एक डाउट है गाइस, क्या आप मेरे को बता सकते हैं कि जो ओनोदेरा है उसके बाल इतने ज़्यादा लंबे कैसे हो गए? उसके तो जो बाल हैं वो काफ़ी छोटे थे। और फिर जो इचिरो है वो ओनोदेरा की तारीफ़ करने लग जाता है, जो सुन के जो ओनोदेरा होती है वो काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। तभी इचिरो सोचने लग जाता है कि अगर चितोगे ने ये ड्रेस पहनी होती तो फिर वो कैसी लगती, पर तभी वो चिल्लाने लग जाता है अपने मन में ही कि मैं उन उस लड़की के बारे में क्यों सोच रहा हूँ। पर तभी उसको उसके दोस्तों की आवाज़ आती है तो फिर वो एकदम छुप जाता है और हमें दिखाया जाता है जो चितोगे है वो भी वहीं से चली जाती है। और फिर चितोगे एक बार पीछे मुड़ के देखती है चीज़ों को और बिना कुछ बोले वहाँ से चली जाती है। और यहाँ पे जो इचिरो होता है वो सोच रहा होता है कि आखिर मैं छुप क्यों रहा हूँ, मैंने तो कुछ भी किया नहीं। फिर तभी वहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हमें क्लॉट को दिखाया जाता है जो कि अपने हाथ में चाकू लेके इचिरो के सामने था और जो इचिरो होता है उसकी फट के चार हो चुकी होती है। फिर वो एकदम से भागते हुए चितोगे के पास चले जाता है और फिर बोलने लग जाता है कि उस चार आंखों वाले को हम पे शक हो चुका है क्योंकि हम लोग काफ़ी टाइम से एक दूसरे के साथ नहीं है। उसको लगता है कि हम लोग बस एक दूसरे को और पसंद नहीं करते, अगर हम लोगों ने वापस से एक्टिंग नहीं की तो उसको शक हो जाएगा और यहाँ तक कि ऐसा भी हो सकता है कि वॉर स्टार्ट हो जाए। यहाँ तक कि मेरे गैंग मेंबर्स को भी ऐसा लगता है कि और हम दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते, अगर हम लोग को एक्टिंग नहीं करेंगे तो वॉर स्टार्ट हो जाएगा। पर तभी जो चितोगे है वो मना कर देती है और बोलती है कि मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना और ना ही मुझे तुम्हारे साथ अब बार बात करनी है, मैं हम दोनों बस एक टोटल स्ट्रेंजर्स हैं, उसके अलावा और कुछ नहीं, और तुम्हारा और हमारा कोई नाता भी नहीं है। और ये सब सुनने के बाद जो इचिरो होता है वो सोचने लग जाता है कि हम दोनों बस एक टोटल स्ट्रेंजर्स हैं, ये तुम कैसे कह सकती हो, हम दोनों इतने टाइम से एक फेक कपल का बहाना कर रहे हैं, पर फिर भी मैं तुम्हारे साथ कितना ज़्यादा कंफर्टेबल था इतने टाइम से। ऐसा लगता था कि हम दोनों के बीच में कोई कनेक्शन है, मुझे लगता था कि तुम भी इसी तरीके से फील करती थी, पर लेकिन इतने टाइम से तुम ये फील करती थी। फिर वो बोलता है चीज़ों तुमने सही कहा, मैंने तुम्हें एकदम सही से सुना, हम दोनों एक टोटल स्ट्रेंजर्स हैं। इतने टाइम से जब भी मैं तुम्हारे साथ घूमता था मैंने कभी भी मज़े नहीं किए, और यहाँ तक कि तुम्हारे डैड ने जो भी चीज़ें बोली थी वो सब फेक थी, सब झूठी थी, और यहाँ तक कि ऐसा कोई चांस नहीं है कि तुम ही वो लड़की हो जिससे मैंने दस साल पहले प्रॉमिस किया था। और जो ये चीज़ है वो मुंह बंद ही नहीं कर रहा था और ऐसी उल्टी सीधी चीज़ें बताए जा रहा था कि तभी जो चितोगे है वो गुस्से में इचिरो को एक थप्पड़ मार देती है और उस थप्पड़ की आवाज़ इतनी तेज़ होती है कि सभी जो क्लास में लोग होते हैं उन सभी को सुनाई देता है वो थप्पड़ का आवाज़, और वो सभी लोग बाहर आके देखने लग जाते हैं जहाँ पे चितोगे थप्पड़ मारने के बाद चली जाती है। तभी जो ओनोदेरा है वो इचिरो का नाम लेती है और इचिरो बोलता है कि माफ़ करना ओनोदेरा, और फिर इचिरो वहाँ से जाने लग जाता है। और जाते हुए इचिरो सोच रहा होता है कि सच बताऊँ तो मुझे उससे मार खाने की आदत हो गई थी, पर लेकिन पता नहीं क्यों उसके चेहरे पे थप्पड़ मारने से काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा है। और फिर जब हमें चितोगे को दिखाया जाता है जो कि दीवार पे अपना हाथ मारे जा रही होती है और बोल रही होती है कि मैं कितनी बड़ी बेवकूफ़ हूँ। फिर उसे वहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कल्चरल फेस्टिवल शुरू हो चुका होता है। और यहाँ पे जो चितोगे होती है उसको उसके कुछ दोस्त बुला लेती है मदद करवाने के लिए, क्योंकि जो चितोगे होती है वो फ्री रहती है। और यहाँ पे हमें प्ले का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे काफ़ी सारे लोग आए होते हैं जिनको देख के जो ओनोदेरा होती है वो काफ़ी ज़्यादा नर्वस हो गई होती है। फिर वो सोचती है कि मुझे पूरा अपना कोशिश करना होगा क्योंकि यहाँ पे इचिरो भी होगा, और तभी वो जाने लग जाती है। फिर पर तभी हमें एक लड़की को दिखाया जाता है जो कि डेकोरेशन कर रही होती है और उसका पैर फिसल जाता है और उसको बचाने के चक्कर में जो ओनोदेरा है उसके पैर में चोट लग जाती है। और फिर हमें दिखाया जाता है जो टीचर होती है वो बोल रही होती है कि तुम्हारे जो पैर का चोट है वो काफ़ी ज़्यादा है, अगर तुम प्ले में पार्ट लोगी तो फिर वो और भी ज़्यादा बढ़ सकता है। और फिर जो ओनोदेरा है उसको प्ले में पार्ट लेने से मना कर देती है टीचर। और यहाँ पे जो ओनोदेरा होती है वो काफ़ी सैड होती है। फिर जो टीचर होती है वो मारिका के बारे में पूछती है कि वो कहाँ पे है, तो फिर जो बच्चे होते हैं वो बताते हैं कि जो मारिका है वो एबसेंट है क्योंकि उसको ठंड लग गई है। ये सुनने के बाद जो टीचर होती है वो बच्चों को बोलती है कि तुम लोग अपनी प्रिपरेशन जारी रखो, मैं कोई प्लान बना लूँगी। और वो इचिरो को बोलती हैं कि ओनोदेरा के साथ रहने के लिए। फिर हमें सभी बच्चों को भी दिखाया जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा वरीड होते हैं। और तभी हमें इचिजो और ओनोदेरा को एक साथ दिखाया जाता है जहाँ पे इचिजो सोच रहा होता है कि क्या ऐसा कुछ नहीं है जो कि मैं उस ओनोदेरा के लिए कर सकता हूँ ताकि उसको अच्छा लगे। और तभी जो ओनोदेरा है वो बोलने लग जाती है कि मैं कितनी ज़्यादा बेवकूफ़ हूँ, अगर प्ले कैंसिल हो गया तो फिर सभी लोगों का मेहनत काफ़ी ज़्यादा बेकार जाएगा मेरी वजह से, मैं एकदम बेवकूफ़ हूँ। और ये सब सुनने के बाद जो इचिजो आता है वो बोलता है कि तुम चिंता मत करो ओनोदेरा,
ये प्ले कैंसिल नहीं होगा। और फिर वहाँ से इचिरो भाग जाता है। फिर हमें चितोगे को दिखाया जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा अपसेट होती है और वो सोच रही होती है कि मेरे को पता नहीं मैंने उस दिन वो सब क्यों कहा था इचिरो से।
मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कैसा फील कर रही हूँ। पर तभी वहाँ पे ओनोदेरा का कोई हाथ पकड़ लेता है और हमें दिखाया जाता है कि वो इचिरो होता है। और फिर इचिरो बोलता है कि मैं तुमसे भीख मांगता हूँ, ओनोदेरा की जगह ले लो। और फिर वो चितोगे को लेके भागना चालू कर देता है। और यहाँ पे जो चितोगे है वो बोलने लग जाती है कि ये तुम क्या बोल रहे हो, यहाँ पे चल क्या रहा है, अरे कम से कम मुझे कुछ तो बताओ तो सही। और फिर जो इचिरो है वो वहाँ पे रुक जाता है और बोलता है कि यहाँ पे जो ओनोदेरा है उसके पैर में चोट लग गई है और जो मारिका है वो भी बीमार है, तो मैं चाहता हूँ कि तुम जूलियट का रोल करो, मैं तुमसे भीख मांगता हूँ। तो चितोगे बोलने लग जाती है कि मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ, मुझे कोई भी लाइंस याद नहीं है। तो इचिरो बोलने लग जाता है कि पर लेकिन मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि अगर हम दोनों एक साथ करेंगे तो सब कुछ हो सकता है, तो प्लीज़ मेरा साथ दो इसमें। पर जो चितोगे है फिर वो बोलने लग जाती है कि क्या तुम्हें याद नहीं, तुमने उसी दिन बीच में कहा था कि हम दोनों एक साथ कोई भी काम नहीं कर सकते, हम में बस झगड़ा होगा। तुम सीधे सीधे बोल क्यों नहीं देते कि तुम मुझे हेट करते हो, और यहाँ तक कि मैं पक्का बोल सकती हूँ कि तुम मेरे साथ प्ले भी नहीं करना चाहते। फिर जो इचिरो होता है वो सोचने लग जाता है कि क्या ये लड़की अब तक उसी बात को सोच रही है जो मैंने इससे बीच में कहा था। ऐसे तो मैंने इससे कई बार कहा था पर लेकिन कभी भी ऐसा कुछ नहीं हुआ, पर लेकिन मुझे लगता है कि इस बार काफ़ी ज़्यादा अलग है, ये वही इडियट नहीं है जो कि हमेशा से थी। फिर जो इचिरो होता है वो बोलता है कि मुझे माफ़ कर देना, मैं तुम्हें ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हें पसंद नहीं करता, मैं इस बार सच बोलूँगा, तुम काफ़ी ज़्यादा लड़ाकू हो, तुम काफ़ी ज़्यादा वायलेंट हो और यहाँ तक कि तुम काफ़ी ज़्यादा झगड़ालू भी हो, पर लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हें हेट करता हूँ। और ये सब सुनने के बाद जो चितोगे होती है वो स्माइल करती है और फिर
वो बोलती है कि ऐसा है क्या, और उसके बाद इचिरो के पीछे जाती है और उसके पीठ में सहारा लेते हुए बोलती है कि अगर ये झूठ हुआ तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाली। और फिर जो इचिरो है वो भी स्माइल करता है और यहाँ पे चितोगे भी स्माइल करती है और इसी तरीके से एपिसोड भी खत्म हो जाता है। तो गाइस कमेंट्स में बताना कि आपको ये एपिसोड कैसा लगा, और अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और Instagram में भी फॉलो ज़रूर से कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।